डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। सबसे पहले आप सभी को नव वर्ष 2022 की हार्दिक शुभकामनाएं। आशा करता हूँ ये आने वाला वर्ष आपके लिए अत्यंत शुभ हो, अत्यंत मंगलकारी हो। राशिफल और पंचांग की शुरुआत से पहले एक बार आज गणेश वंदना कर लेते हैं ताकि हम सभी के लिए ये आने वाला वर्ष विघ्नों के बिना हो और मंगलकारी हो। एक बार गणेश वंदना से आज के राशिफल की शुरुआत करते हैं। ओम शुक्लांबरधरं देवं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत सर्वविघ्नोपशान्तये। अगजानन पद्मार्कं गजानन महर्निशम् अनेकदन्तं भक्तानां एकदन्तम् उपास्महे। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभः निर्विघ्नं कुरु मे देवः सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम महागणाधिपतये नमः। 2 January 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि है अमावस्या, नक्षत्र है मूल, योग है वृद्धि, करण है चतुष्पद और वार है रविवार। सूर्य उदय का समय होगा 7:15 AM, सूर्य अस्त का समय होगा 5:37 PM। कुछ विशेष मुहूर्तों पर नजर डाल लेते हैं। ब्रह्म मुहूर्त का समय होगा 5:26 AM से लेकर 6:20 AM तक। अभिजीत मुहूर्त जो बहुत ही शुभ मुहूर्त होता है उसका समय है 12:05 PM से 12:47 PM। और राहु काल जो थोड़ा सा अशुभ समय होता है उसका समय है 4:19 PM से लेकर 5:37 PM तक। तो अब शुरुआत करते हैं दैनिक राशिफल का मेष के साथ। मेष राशि के जातकों के लिए दिन मिला जुला दिख रहा है। दिन की शुरुआत थोड़ी नेगेटिव हो सकती है, चीज़ें समझ नहीं आएंगी, थोड़ा ब्लैंक से हो जाएंगे आप दिन की शुरुआत में, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी।
किसी नई शुरुआत के लिए, कुछ भी चीज़ की शुरुआत, किसी भी चीज़ का आप शुरुआत करना चाहते थे, उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। जो भी चीज़ आज आप शुरू करेंगे उसमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। एक चीज़ कहूँगा, थोड़ा रिलैक्स्ड रहने की कोशिश कीजिए, ज़्यादा ही अपने आप को हर चीज़ में इन्वॉल्व मत कीजिएगा, वरना मानसिक स्तर पर थोड़े से परेशान हो जाएंगे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, दिन अच्छा दिख रहा है। पैसों को लेकर कोई प्रॉब्लम यदि आपकी बनी हुई थी तो उसका कुछ रास्ता आपका आपको मिल सकता है, कोई सॉल्यूशन आपको नज़र आ सकता है। अपनी सैलरी इंक्रीज़ किस तरह से की जाए, उसके लिए जॉब चेंज करनी है या कुछ भी करना है, उसके बारे में आज यदि आप प्लानिंग करते हैं तो आपको कुछ ना कुछ अच्छा सॉल्यूशन ज़रूर मिल जाएगा। ट्रैवलिंग से जुड़ा कुछ भी आपका काम है तो दिन अच्छा दिख रहा है। बिजनेस की बात करें तो बहुत अच्छा दिन दिख रहा है। धन लाभ भी होगा, मान सम्मान भी बढ़ेगा। गारमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी बिजनेस है आपका या फिर मैरिज से जुड़ा कुछ भी बिजनेस है तो दिन आपका बहुत अच्छा दिख रहा है। लव लाइफ पे चलते हैं। दिन ठीक ठाक है, लेकिन आपकी साइड से एग्रेशन थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। एग्रेशन शायद सही शब्द नहीं होगा, थोड़े इम्पल्सिव रहेंगे आप, रिएक्ट कर देंगे छोटी छोटी चीज़ों के चीज़ों के ऊपर, जिसके कारण लव लाइफ में, रिलेशनशिप में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। वैवाहिक जीवन आज का बहुत अच्छा दिख रहा है। बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ, एक दूसरे के डिज़ायर्स को पूरा करने की कोशिश करेंगे। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है वैवाहिक जीवन के लिए। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि अपने कंफर्ट जोन से निकलने की कोशिश कीजिए, तभी आगे बढ़ पाएंगे। एक ही चीज़ करते रहेंगे, एक कुएं की मेंढक की तरह बन के रहेंगे तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो अपने शेल से निकलने की कोशिश कीजिए, कंफर्ट जोन से निकलने की कोशिश कीजिए। सेहत की बात करूं तो पेट से संबंधित रोग बहुत तंग करने वाले हैं आज। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है 68%। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ राशि की तरफ। आज का दिन धैर्य दिखाने का है। पेशेंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी आज। हर चीज़ में आपको धैर्य दिखाना है, वरना चीज़ें आपके विपरीत जा सकती हैं या आप कोई गलत निर्णय भी ले सकते हैं। अपने घर वालों से, अपने सगे संबंधियों से, जो भी लोग आपकी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है, आज उनसे अपने संबंध और स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वही लोग हैं जो ज़रूरत के समय आपका काम करेंगे या आपके काम आएंगे। तो थोड़ा उनके साथ संबंध, किसी के साथ भी यदि बिगड़ गए थे तो आज थोड़े उन संबंधों को दोबारा ठीक करने की कोशिश कीजिए। जो चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं हैं आज उन पे ज़्यादा फोकस मत करिएगा, वरना हताश रहेंगे।
करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, थोड़ा नेगेटिव दिन दिख रहा है। आ, काम का प्रेशर ज़्यादा रहेगा, ऑब्स्टेकल्स बहुत आएंगे। आपको जानबूझकर प्रॉब्लम, आपके लिए जानबूझकर प्रॉब्लम क्रिएट करी जाएगी कार्य क्षेत्र में। थोड़ा नेगेटिव दिन दिख रहा है। जो लोग मार्केटिंग आदि में काम करते हैं, सेल्स आदि फील्ड में काम करते हैं, उनके लिए भी आज बहुत टेंशन भरा दिन दिख रहा है। बिजनेस पे चलते हैं, दिन अच्छा है, भाग्य साथ देगा। जो भी आपकी स्किल्स आप तक आपने आज तक अर्जित करी है, जो भी स्किल्स सीखी है आपने अपने पूरे करियर में, बिजनेस के करियर में, आज वो आपको काम में लानी है। यदि आपने उनका उपयोग बहुत अच्छा किया उन स्किल्स का, तो अपने बिजनेस के लिए कुछ बहुत अच्छा अर्जित कर सकते हैं। लव लाइफ पे चलते हैं, ठीक ठाक दिन है, थोड़ा सीरियसनेस रहेगी आपकी तरफ से और आपकी वाणी में भी जानबूझ के नहीं लेकिन स्वाभाविक रूप से ही थोड़ी कटुता आ जाएगी। आपको शायद उसका पता भी नहीं चलेगा लेकिन ऐसा हो जाएगा। यही चीज़ आपके संबंधों में थोड़ी प्रॉब्लम ला सकता है। वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं, फिजिकल कंपैटिबिलिटी अच्छी दिख रही है, लेकिन इमोशनल लेवल पर, मेंटल लेवल पर ज़्यादा कनेक्ट नहीं कर पाएंगे अपने लाइफ पार्टनर से। ज़्यादा सोच विचार करेंगे और उसके कारण कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर लेंगे। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, गाइडेंस मिल सकती है आपको जिसकी आपको बहुत ज़रूरत है और ये गाइडेंस आपके लिए बहुत उपयोगी होगी। सेहत की बात करें तो जिनको डायबिटीज़ है आज खास आपको ध्यान देना पड़ेगा। लकी नंबर है फोर, लकी कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है 68%। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। आज जल्दबाजी में कुछ बहुत गलत निर्णय ले सकते हैं, बहुत गलत कर सकते हैं, तो जल्दबाजी आपको किसी भी चीज़ में नहीं दिखानी। जिस चीज़ के बारे में पता नहीं उस चीज़ में हाथ मत डालिएगा। सुबह सुबह म्यूज़िक का सहारा लेंगे, मेडिटेशन का सहारा लेंगे तो दिन बहुत अच्छा जाएगा। स्पेशली म्यूज़िक का सहारा लीजिए, मेडिटेट कीजिए या नहीं कीजिए, म्यूज़िक ज़रूर सुनिएगा सुबह सुबह, पूरा दिन स्टेबल जाएगा। थोड़ा किसी की हेल्प करने की आज कोशिश करेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा और उसका फल भी आपको बहुत अच्छा मिलने वाला है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन नहीं दिख रहा। मानसिक तौर पर बहुत परेशान रहेंगे, विचलित रहेंगे, कंफ्यूज्ड रहेंगे, सेटिस्फैक्शन की कमी रहेगी कार्यक्षेत्र में। साथ ही में आपको समझ नहीं आएगा कि आज काम कैसे करना है या क्या करना है। बहुत परेशान दिख रहे हैं मानसिक तौर पर, थोड़ा धैर्य रखेंगे तो अच्छा रहेगा। बिजनेस की तरफ चलते हैं, बिजनेस के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, लॉसेस हो सकते हैं, कोई बुरी न्यूज़ आ सकती है बिजनेस से रिलेटेड। तो जॉब और बिजनेस दोनों ही आज के थोड़े नेगेटिव दिख रहे हैं, थोड़ा संभल के रहिएगा।
करियर लव लाइफ पे चलते हैं। रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन ठीक ठाक है। फिजिकल कंपैटिबिलिटी आप तो आप दोनों के बीच में बहुत अच्छी दिख रही है, लेकिन साथ ही साथ थोड़े वाद विवाद भी हो जाएंगे। एक्सपेक्टेशंस बहुत हैं एक दूसरे से, वो शायद पूरी नहीं कर पा रहे, दोनों ही तरफ से हो रहा है और इसी कारण से थोड़ी प्रॉब्लम्स होंगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अच्छा दिन दिख रहा है, रोमांटिक दिन दिख रहा है। खोया हुआ रोमांस या ख़त्म हो गया रोमांस, लव आज एक बार दोबारा से आपके वैवाहिक जीवन में शुरू हो सकता है। आपको थोड़े से प्रयास करने पड़ेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा दिन नहीं है आज का। झगड़े हो सकते हैं, वाद विवाद हो सकते हैं, कई चीज़ें आपके विरुद्ध जा सकती हैं, थोड़ा संभल के रहें। सेहत की बात करें तो उल्टा सीधा खाना खाने के कारण प्रॉब्लम होगी। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है आपका ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है 65%। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। आज का दिन अच्छा दिख रहा है। अपने ऊपर विश्वास बहुत ज़्यादा रहेगा, अपने स्किल्स पर विश्वास बहुत ज़्यादा रहेगा। बहुत पॉजिटिव दिन दिख रहा है आज आपके लिए। एक अलग सा आकर्षण रहेगा आपके अंदर जो आपके ज़िंदगी के हर एस्पेक्ट में आपकी मदद करने वाला है। अपनी प्रेजेंस को फील कराइए, लोगों को अपने स्किल्स प्रदर्शित कीजिए, जो भी आपके अंदर स्किल्स हैं। आप में भले ही सौ स्किल्स हो, लेकिन सामने वाले इंसान को जब तक पता नहीं है आप क्या कर सकते हैं, कोई फ़ायदा नहीं है। फ्यूचर को लेकर कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है जो आपको बहुत उत्साहित कर देगी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, दिन अच्छा दिख रहा है। कुछ पुराना फंसा हुआ काम पूरा हो सकता है, कोई बहुत पॉजिटिव शुरुआत हो सकती है। जो लोग नए जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे या अपने प्रेजेंट कंपनी में ही प्रोफाइल चेंज करने के बारे में सोच रहे थे, ट्राई कर रहे थे, प्रमोशन के लिए सोच रहे थे, ट्राई कर रहे थे, ट्रांसफ़र ट्राई कर रहे थे, उनको भी कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। बिजनेस की बात करते हैं, बहुत पॉजिटिव दिन दिख रहा है। कई आपके बिगड़े हुए रुके हुए काम आज बन सकते हैं। भाग्य का पूरा साथ रहेगा बिजनेस में। साज सज्जा का सामान, जो भी कॉस्मेटिक्स होते हैं या सजने संवरने का सामान जो होता है, स्पेशली लेडीज़ का, उससे रिलेटेड कोई भी बिजनेस है आपका, या फिर किसी भी लिक्विड से संबंधित कोई भी बिजनेस है, दिन अच्छा रहेगा। लव लाइफ पे चलते हैं, रिलेशनशिप पे चलते हैं। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स यदि आ गई थी आपके रिलेशनशिप में, आज आपके अंदर एक क्षमता अलग सी रहेगी कि आप अपने पार्टनर को अपनी बातों से प्रभावित कर पाएंगे। वैसे यूजुअली वो भले ही आपकी बातें ना सुनते हों, लेकिन आज आप थोड़ा सा भी ट्राई करेंगे, वो आपकी बातों को सुनेंगे, समझेंगे और शायद ये प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी।
वैवाहिक जीवन की बात करें तो एक ही चीज़ कहूँगा, यदि आपको अपने लाइफ पार्टनर की कुछ आदतें पसंद नहीं आ रही, आज उनको कन्फ्रंट करने का दिन है, थोड़ी हिम्मत जुटाइए, उनसे कह दीजिए, वरना ये बातें आगे चल के आपको और तंग करेंगी। स्टूडेंट से यही कहूँगा, ईगो, अहम को आज अपने अंदर मत आने दीजिएगा, वरना पूरा दिन आपका वेस्ट हो जाएगा। सेहत की बात करें तो किसी ने यदि आप पे कोई तंत्र क्रिया करके रखी थी, आज उसके आपको नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं, स्पेशली आपकी हेल्थ पर। लकी नंबर है आपका थ्री, लकी कलर है आपका वॉयलेट और भाग्य प्रतिशत है 80%। आप चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। बहुत पॉजिटिव दिन दिख रहा है, सेलिब्रेशन का माहौल रहेगा, कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आज आपको मिल सकती है जिसका बहुत समय से आप वेट कर रहे थे। ज़्यादा सोच विचार मत कीजिएगा आज, वरना छोटी सी चीज़ भी बहुत बड़ा रूप ले लेगी, उसको सोच सोच कर बहुत बड़ा कर देंगे। जैसे कहते हैं कि राई का पहाड़ बना देना, वैसा ही कर देंगे। तो ज़्यादा सोच विचार आज मत कीजिएगा, काफ़ी साहसी रहेंगे और शायद कोई साहसी निर्णय आपको आज लेने भी पड़े। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन दिख रहा है, गाइडेंस मिल सकती है आज आपको। यदि अपने करियर को लेकर थोड़े कंफ्यूज्ड थे, स्पेशली उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जिन्होंने रिसेंटली ही करियर स्टार्ट किया है और अभी कंफ्यूजन बहुत चल रही है कि क्या करूँ क्या ना करूँ, फील्ड चेंज कर लूँ, आगे और पढ़ूँ, ये सब जो दुविधा चल रही है मन में, उसके संबंध में कोई गाइडेंस आपको प्रॉपर आज मिल सकती है। बिजनेस की बात करें तो भाग्य आज आपका बिजनेस में बहुत ज़्यादा साथ देने वाला है। बहुत अच्छा दिन है बिजनेस के लिए, आज के दिन का फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा, म्यूज़िक इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं, दिन आपका बहुत अच्छा रहेगा। रिलेशनशिप पे चलते हैं, लव लाइफ पे चलते हैं। अपने लव लाइफ में कुछ चेंज लाना चाहते थे, या तो रिलेशनशिप को शादी की तरफ लेके जाना चाहते थे, लेकिन समझ नहीं आ रहा था कि कैसे बात को आगे बढ़ाएं। उन सब चीज़ों के संबंध में आज आपको कुछ पॉजिटिव न्यूज़, कुछ डायरेक्शन मिल सकती है। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिख रहा है आज का। रोमांटिक रोमांटिक टाइम स्पेंड स्पेंड करेंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ। साथ ही साथ बहुत जो एक दूसरे के प्रति डिज़ायर्स होते हैं बहुत हाई रहेंगे। फिजिकल लेवल पर ज़्यादा दिख रहा है ये। एक आकर्षण जो पति पत्नी में होता है वो आज अपनी चरम सीमा में रहेगा, चरम सीमा पर रहेगा। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है वैवाहिक जीवन के लिए। स्टूडेंट्स से एक ही चीज़ कहूँगा, थोड़े क्रिएटिव बनने की कोशिश कीजिए। क्रिएटिविटी आपके अंदर है। लियो राशि के जातक स्टडी की बात करें तो क्रिएटिव होते हैं अपने स्टडी पैटर्न में।
लेकिन आज आपको थोड़ी सी और क्रिएटिविटी लानी पड़ेगी, उससे आपके स्टडी में और आपको मदद मिल सकती है। सेहत की बात करें तो पित्त रोग तंग करेंगे, एसिडिटी की रोग तंग करेंगे। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। अब चलते हैं कन्या यानी कि वर्गो राशि की तरफ। दिन बहुत पॉजिटिव दिख रहा है आपके लिए, बहुत अच्छे धन योग बने हुए हैं नवामसा में, दशांशा में, यानी कि कहीं ना कहीं से पैसा आता हुआ दिख रहा है। एनर्जी आपकी बहुत हाई रहेगी, बहुत पॉजिटिव एनर्जी आज आपके अंदर रहेगी जिसका आप भरपूर प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यही एनर्जी को यदि गलत जगह पे लगा दिया, उसको चैनलाइज नहीं कर पाए, तो पूरा दिन वेस्ट चला जाएगा। एक चीज़ कहूँगा कि जिन लोगों को पसंद करते हैं, जो भी आपकी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है, आज उनके साथ टाइम स्पेंड करने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, जल्दबाजी दिख रही है हर चीज़ में। जैसा मैंने शुरू में बताया, एनर्जी बहुत पॉजिटिव रहेगी, अच्छी रहेगी, हाई रहेगी, लेकिन शायद कार्य क्षेत्र में उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, जिसके कारण थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। इस चीज़ को आपको समझना है और संभल के ही अपने कार्य क्षेत्र में सब कुछ आपको करना है। बिजनेस पे चलते हैं। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है बिजनेस के लिए। नए कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकते हैं, नए ऑर्डर मिल सकते हैं, भाग्य का भरपूर साथ रहेगा। बहुत पॉजिटिव दिन दिख रहा है बिजनेस का। जो लोग बुकिंग आदि का काम करते हैं, होटल की बुकिंग्स हो गई, टिकट बुकिंग हो गई, ट्रैवल से रिलेटेड, उन लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। लव लाइफ पे चलते हैं। स्पिरिचुअल लेवल पर, इमोशनल लेवल पर अपने पार्टनर के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर पाएंगे आज। इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी दिख रही है। इसका यदि आपने फ़ायदा उठाया, यानी कि आज के दिन का फ़ायदा उठाया, तो आने वाले कई दिन आपके लव लाइफ के लिए बहुत स्टेबल हो जाएंगे। वैवाहिक जीवन पे चलते हैं। इमोशंस बहुत हाई रहेंगे, ओवर इमोशनल रहेंगे आप, जिसके कारण कुछ गलत कर सकते हैं, कुछ गलत कह सकते हैं, जिसके कारण वैवाहिक जीवन में आज प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। स्टूडेंट से एक ही चीज़ कहूँगा, अपने गुरु, अपने सीनियर्स को थोड़ा अप्रोच कीजिए। जो भी आपको कंफ्यूजन हो रही है, प्रॉब्लम आ रही है, उसका आंसर शायद उन्हीं के पास है, उनको अप्रोच कीजिए। सेहत की बात करें तो सांसों से संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है 78%। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि tula राशि की तरफ। दिन बहुत पॉजिटिव है, हर तरफ से भद्रता यानी कि शुभता आती हुई दिख रही है। किसी बहुत अच्छी चीज़ की प्राप्ति हो सकती है।
धन की प्राप्ति भी हो सकती है, कोई पॉजिटिव न्यूज़ भी आपको मिल सकती है। अच्छा दिन दिख रहा है आज tula राशि के जातकों के लिए। लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का मौका मिलेगा। भाग्य भी आज आपका बहुत साथ देने वाला है। अच्छा दिन है tula राशि के लिए। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं सब कुछ होते हुए भी डिससेटिस्फाइड रहेंगे, सेटिस्फैक्शन की कमी रहेगी अपने कार्य क्षेत्र में। सब कुछ अच्छा चल रहा है, पैसा भी है, मान सम्मान भी है, लेकिन फिर भी अपने करियर से आज आप सेटिस्फाइड नहीं रहेंगे। बिजनेस पे चलते हैं। यदि किसी चीज़ को लेकर बहुत मेहनत कर रहे थे, किसी काम को लेकर, किसी कॉन्ट्रैक्ट को लेकर, तो आज उसके संबंध में पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। लाभ प्राप्ति के योग हैं। दशांशा में लक्ष्मी योग भी बना हुआ है। बहुत अच्छा दिन है बिजनेस के लिए। मैरिज से संबंधित कुछ भी आपका बिजनेस है, क्या मैरिज में कैटरिंग करते हैं, मैरिज प्लानिंग करते हैं, जो भी मैरिज से संबंधित कुछ काम यदि करते हैं, दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। लव लाइफ की तरफ चलते हैं। कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिएगा, मतलब कि जो भी आप अपने पार्टनर को बोल रहे हैं बहुत सोच समझ के बोलिएगा, व्यर्थ में ही कुछ मत बोल दीजिएगा, क्योंकि आपके एक एक शब्द को आज वो पकड़ेंगे। तो ज़्यादा मत बोलिएगा और एकदम सटीक बोलिएगा, वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। वैवाहिक जीवन पे चलते हैं। अच्छा दिन दिख रहा है। यदि अपने वैवाहिक जीवन को स्टेबल करना चाहते हैं, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, तो आज भाग्य आपका साथ देगा उन सारी प्रॉब्लम्स को दूर हटाने के लिए। थोड़ा सा प्रयास करेंगे और किसी से गाइडेंस लेंगे तो बहुत हद तक आपकी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। स्टूडेंट से ये कहूँगा, वासनाओं पर, इच्छाओं पर थोड़ा कंट्रोल करेंगे आज तो अच्छा रहेगा, वरना पूरा दिन वेस्ट हो जाएगा। सेहत की बात करें तो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। लकी नंबर है फाइव, लकी कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। आप चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। कई नई संभावनाएं आपके जीवन में खुल सकती हैं आज। थोड़े अपने सेंसेस को खुले रखिएगा। कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके आसपास ही है, उसको समझने की कोशिश कीजिएगा। किसी से बदले की भावना मत रखिएगा आज, वरना आप पर ही उल्टा पड़ जाएगा। किसी चीज़ को लेकर गाइडेंस आपको चाहिए थी, वो आज गाइडेंस आपको मिल सकती है। थोड़ी हेल्प आपको भी मांगनी पड़ेगी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, बहुत पॉजिटिव दिन नहीं दिख रहा है। कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, कोई बैड न्यूज़ आ सकती है, कई चीज़ें आपके विपरीत जा सकती हैं। स्पेशली आज दिख रहा है कि ऑफिस पॉलिटिक्स का आप शिकार बनेंगे। शायद आपके मान सम्मान से, आपकी ख्याति से, आपके सैलरी से, आपके साथ जो लोग काम करते हैं वो खुश नहीं हैं, तो आपके खिलाफ वो कुछ आज रच सकते हैं। थोड़ा सा अपने सेंसेस को खुला रखिएगा। बिजनेस पे चलते हैं। अच्छा दिन दिख रहा है, बैलेंस्ड दिन दिख रहा है, स्टेबल दिन दिख रहा है। कोई निर्णय यदि लेना होगा तो बहुत स्टेबिलिटी के साथ लेंगे और लाभ प्राप्ति के योग भी आज दिख रहे हैं।
एग्रीकल्चर से जुड़ा या टूरिज्म से जुड़ा कुछ भी आपका बिजनेस है, दिन अच्छा रहेगा। लव लाइफ के लिए आज का दिन पैशनेट दिख रहा है, कंपैशनेट दिख रहा है। पैशन भी होगा, कंपैशन भी होगा, फिजिकल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी है, लेकिन कहीं कहीं पे थोड़ा सा नोक झोंक हो सकती है और वो नोक झोंक बहुत बड़े आर्ग्यूमेंट में भी बदल सकती है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। वैवाहिक जीवन पे चलते हैं। आज एग्रेशन दिख रहा है आपकी साइड से बहुत ज़्यादा, आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे अपने एग्रेशन को वैवाहिक जीवन में, जिसके कारण कुछ बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। थोड़ा अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। इम्पल्सिव रिएक्शन आएगा आपका, आपको भी शायद पता नहीं होगा कि आप कैसे रिएक्ट कर देंगे, तो थोड़ा धैर्य रखेंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन कुछ ना कुछ गड़बड़ आज हो सकती है। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि आज का दिन बहुत पॉजिटिव है, कॉन्शियस लेवल बहुत क्लियर रहेगा, इंटेलिजेंस का बहुत अच्छी तरह से प्रयोग कर पाएंगे। अच्छा दिन दिख रहा है आज स्टूडेंट्स के लिए। सेहत की बात करें तो बीपी की प्रॉब्लम बहुत तंग करने वाली है। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका रेड और भाग्य प्रतिशत है 77%। अब चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि की तरफ। आज एक चीज़ कहूँगा कि कोई व्यक्तिगत ज़िंदगी में प्रॉब्लम आ रही है तो उसको हंसी मजाक से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उसमें गुस्सा दिखाया, रिजिड हो गए कि मेरे हिसाब से ही चीज़ हो, तो वो चीज़ और बिगड़ जाएगी। वैसे धनु राशि के जातक थोड़े एग्रेसिव होते हैं, लेकिन आज एग्रेशन से आपको काम नहीं लेना। अपने आप से कोई कमिटमेंट कीजिए, साल का शुरुआत ही है, कोई कमिटमेंट कीजिए कि हाँ मेरे को ये एक छोटा सा टारगेट रखिए कि हाँ मेरे को ये कंप्लीट करना है। आप यकीन मानेंगे उस चीज़ के कारण आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। आज काफ़ी क्रिएटिव रहेंगे आप, अपनी क्रिएटिविटी का भरपूर फ़ायदा उठाइएगा। साथ ही में सुबह सुबह भगवान में थोड़ा ध्यान लगाइएगा, पूरा दिन बहुत स्टेबल जाने वाला है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं बैलेंस दिन दिख रहा है। यदि आपका कोई काम अटक रहा था मैनेजमेंट लेवल पर कि हाँ कोई ऑर्डर था वो पास नहीं हो रहा था, पैसा नहीं बढ़ रहा था, इंक्रीमेंट नहीं हो रहा था, उसके संबंध में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। जो लोग लॉ से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं, दिन अच्छा है। बिजनेस की बात करें तो आज का दिन अच्छा है, पैसे के हिसाब से भले ही बहुत पॉजिटिव नहीं हो, मतलब कि बहुत पैसा नहीं आएगा, लेकिन मान सम्मान की प्राप्ति हो सकती है, गुडविल बढ़ सकती है आपके बिजनेस की। थोड़ा मार्केटिंग पे ध्यान देंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो लोग पार्टनरशिप में काम करते हैं, थोड़ा अपने संबंधों में और दृढ़ता लाइए। अगर पार्टनरशिप में पर्टिकुलरली बिजनेस है आपका, तो आज आधा घंटा एक घंटा काम के बाद सब पार्टनर साथ में बैठिए और थोड़ी बातचीत करिए, एक हल्का सा माहौल बनाइए, उससे आने वाले समय में आपके बिजनेस में और स्टेबिलिटी आएगी।
लव लाइफ पे चलते हैं, थोड़ा ईगो दिख रहा है आज, ईगो क्लैशेस होंगे, थोड़े आप सेल्फ सेंटर्ड रहेंगे, काम पे आपका फोकस ज़्यादा रहेगा। इन सब चीज़ों के कारण अपने रिलेशनशिप में थोड़ी प्रॉब्लम आप खुद ही लेकर आ जाएंगे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा विश्वास कम हो गया है, तो विश्वास बढ़ाने की कोशिश कीजिए। जो ट्रस्ट डेफिसिट हो गया है आपके वैवाहिक जीवन में, उस पर थोड़ा काम कीजिए। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन दिख रहा है, डिटर्मिनेशन का लेवल बहुत हाई रहेगा, हर तरफ से आपके लिए पॉजिटिव न्यूज़ आएगी। अच्छा दिन दिख रहा है स्टूडेंट्स के लिए। सेहत की बात करें तो एसिडिटी की प्रॉब्लम और लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है 71%। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। यात्रा के योग बन रहे हैं आज, अचानक से यात्रा करनी पड़ सकती है, जिसके कारण शेड्यूल थोड़ा सा बिगड़ जाएगा। एक चीज़ कहूँगा कि टेक्नोलॉजी से थोड़ा सा अलग टाइम निकाल के अपने ऊपर स्पेंड कीजिए। एक दो घंटे बिना फ़ोन के, बिना गैजेट्स के, बिना कंप्यूटर के बिताइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। दिन के लेटर हाफ में आपके लिए कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। इंट्यूशन लेवल भी आज दिन के लेटर हाफ में आपका अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं, करियर को आगे लेके जाना चाह रहे हैं, लेकिन अभी समझ नहीं आ रहा कि कैसे आगे बढ़ें, यही चीज़ आपको थोड़ा आज परेशान करेगी। आगे तो बढ़ना है लेकिन कैसे, ये अभी आपको पता नहीं है। बिजनेस की बात करें तो थोड़ा धैर्य रखिएगा, अपने सेंसेस पे कंट्रोल कीजिएगा। कोई बड़ा निर्णय, बड़ा कॉन्ट्रैक्ट, बड़ा एग्रीमेंट आज बिल्कुल मत साइन कीजिएगा, वरना चीज़ें आपके विरुद्ध हो सकती हैं। रिलेशनशिप की बात करते हैं, अच्छा दिन नहीं दिख रहा आज का, थोड़ा अनिश्चितता का माहौल रहेगा, चीज़ें सर्टेन नहीं रहेंगी, सडन चेंजेस आएंगे, एक दूसरे पर विश्वास की कमी होगी। बहुत पॉजिटिव दिन नहीं दिख रहा आज लव लाइफ के लिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो बहुत सारी यदि प्रॉब्लम्स आ रही थी वैवाहिक जीवन में, आज से उनका अंत होना शुरू हो जाएगा, यानी कि पॉजिटिविटी की तरफ अब आपका वैवाहिक जीवन बढ़ना शुरू कर देगा, लेकिन थोड़ा सा प्रयास आपको भी लगाना पड़ेगा। स्टूडेंट्स के लिए आज थोड़ा सा नेगेटिव दिन दिख रहा है। आपके मान सम्मान को भी हानि पहुंच सकती है, सोशल इमेज थोड़ी डिस्टर्ब्ड हो सकती है, थोड़ी सोशल इमेज पे थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। बहुत अच्छा दिन नहीं है स्टूडेंट्स के लिए। सेहत की बात करें तो सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। लकी नंबर है एट, लकी कलर है आपका डार्क ग्रीन और भाग्य प्रतिशत है 68%। अब चलते हैं एक्वेरियस यानी कि Kumbh Rashi की तरफ। किसी नई चीज़ की शुरुआत करना चाहते थे उसके लिए आज का दिन अति उत्तम है, उपयुक्त है। कुछ भी आज नया शुरुआत करेंगे आपको उसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
अचीवमेंट्स का दिन है आज, कुछ ना कुछ लाभ प्राप्ति आपको ज़रूर होगी, बहुत पॉजिटिव दिन दिख रहा है। नवामसा कुंडली में अच्छे योग हैं, लाभ प्राप्ति के, इच्छा पूर्ति के योग हैं। आज का दिन आपके लिए बहुत पॉजिटिव दिख रहा है। थोड़े सेंसिटिव ज़्यादा रहेंगे आज आप, छोटी छोटी चीज़ें आपको अफेक्ट कर जाएंगी। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं बहुत अथॉरिटी रहेगी, बहुत कॉन्फिडेंट फील करेंगे, लेकिन एग्रेशन की तरफ नहीं जाएंगे, अथॉरिटी पूरी रहेगी आज आपकी। गवर्नमेंट से संबंधित कुछ काम करते हैं, लॉ से रिलेटेड कुछ काम करते हैं, पुलिस में है, फोर्सेस में है, तो आज का दिन बहुत अच्छा जाने वाला है। बिजनेस की बात करते हैं तो देखिए, बिजनेस को अगर आगे लेके जाना है तो थोड़ा आज आपको साहसी बनना पड़ेगा, साहसी निर्णय लेने पड़ेंगे, थोड़ा सा अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी भी अब आपको बदलनी पड़ेगी। लव लाइफ पे चलते हैं, रिलेशनशिप पे चलते हैं। आज एग्रेशन बहुत दिख रहा है आप दोनों के बीच में, बातों में हो, इमोशंस में हो, किसी भी चीज़ में हो, बहुत ज़्यादा एग्रेशन दिख रहा है। जल्दबाजी भी रहेगी और एग्रेशन भी रहेगा, जिसका नेगेटिव इम्पैक्ट आपके लव लाइफ पर, रिलेशनशिप पर आज पड़ सकता है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अच्छा दिन है। इमोशनली बहुत अटैच्ड फील करेंगे एक दूसरे के साथ, एक दूसरे की चिंता करेंगे, संवेदनाओं को समझेंगे, अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ। स्टूडेंट्स की बात करें तो अच्छा दिन है, कहीं ना कहीं से एनकरेजमेंट मिलेगा, आपके अच्छे प्रयासों को मान सम्मान मिलेगा, उनका उनके बारे में बात करी जाएगी, जिसके कारण आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अच्छा दिन दिख रहा है स्टूडेंट्स के लिए। सेहत की बात करें तो बहुत भारी खाना खाने के कारण थोड़ी तबीयत आपकी खराब हो सकती है। लकी नंबर है सेवन, लकी कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है 78%। अब चलते हैं पाइसिस यानी कि मीन राशि की तरफ। थोड़ा अपने आप को एडजस्ट करना पड़ेगा, फ्लेक्सिबल रहना पड़ेगा आज, ज़्यादा रिजिड मत होइएगा, थोड़ा अपने नेचर में फ्लेक्सिबिलिटी रखेंगे तो दिन अच्छा जाएगा। सबसे पहली चीज़ एक जो मुझे दिख रही है कि अपने खाने पीने पे आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा, आज भी और आने वाले समय में भी, वरना आपकी हेल्थ बिगड़ सकती है। हेल्थ पे हम वैसे बाद में जाते हैं, लेकिन अचानक से मेरे नज़र में ये आया है, मैं आ, आपका नवामसा देख रहा था, तो खाने पीने पे आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। किसी चीज़ को लेकर मेहनत कर रहे हैं, भले ही अभी आपको रिजल्ट अच्छे नहीं मिल रहे, यकीन मानिए आने वाले समय में उसके बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन ठीक ठाक है, लेकिन इमोशनली अच्छा फील नहीं करेंगे, करियर से सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी और बार बार दिल में आएगा कि ये जॉब छोड़ के कुछ और कर लूँ। बिजनेस के हिसाब से बहुत अच्छा दिन दिख रहा है, लाभ प्राप्ति होगी, उन्नति होगी।
कॉस्मेटिक्स से जुड़ा, परफ्यूम से जुड़ा, लेडीज़ प्रोडक्ट से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, काफ़ी लाभ होगा। रिलेशनशिप के हिसाब से दिन अच्छा है। कॉन्फिडेंस लेवल आपका हाई रहेगा। जो चीज़ व्यक्त नहीं कर पा रहे थे अपने पार्टनर से बहुत दिनों से, आज वो भी आराम से व्यक्त कर पाएंगे। वैवाहिक जीवन के हिसाब से अपने ऊपर थोड़ा कॉन्फिडेंस रखिए और अपने आप को भी प्यार कीजिए। कभी-कभी वैवाहिक जीवन में सारी, जो भी सारा हमारा फोकस होता है वो अपने पार्टनर पे चला जाता है कि उनको क्या अच्छा लगता है, उनको क्या बुरा लगता है। वो चीज़ तो ठीक है, लेकिन अपने आप को भी प्यार कीजिए, उससे आपके वैवाहिक जीवन में और स्टेबिलिटी आएगी। स्टूडेंट्स के लिए एक ही चीज़ कहूँगा, कमिटमेंट की कमी दिख रही है, थोड़ा अपने स्टडी लाइफ में और कमिटमेंट लाइए। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। लकी नंबर है फोर, लकी कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है 72%। 2 January के लिए आपके लिए उपाय यह है कि आपको नित्य पूजा के बाद सूर्य देवता को जल अर्पण करना है और जल अर्पण करते हुए उसमें कुछ चंदन का पाउडर या अष्टगंध का पाउडर मिला लेना है और ओम भास्कराय नमः, ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का 21 बार जाप करना है। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।